आप सभी को मेरा नमस्कार, अगर मन में शंका ये है कि गुरुप D के सेलेक्शन में कोई बाधा आ रही है, सर्थ स्लेबस को कैसे कंप्लीट करें, स्लेबस में मुझे क्या-क्या पढ़ना है, और अगर ये शंका मन में है तो जीहां इस वीडियो को आप पूरी देखिए, और जनरल अवेरनेस हो, या साइन से सम्मंदित चीजे हो, उसमें क्या-क्या जो मुद्दे की बात है, वो क्या पढ़नी है, आपको केवल उतना ही पढ़िए, सॉलिट पढ़िए, सही से पढ़िए, आपका सेलेक्शन हंडिट परसेंट होगा, तो चलिए वीडियो को शु स्लेबस में चार सब्जेक्ट आपको दिखाई दे रहे हैं, basically, mathematics, reasoning और इस पूरे को आप GS के रूप में देख सकते हो, जिसमें general awareness और general science है, यानि कि अगर बात की जाये तो इसके 30 question, इसके 25 question, तो 25 और 35 और 45 question इन दोनों से मिला कर, तो सर ये देखना जरूरी है कि सर इन दो इस question में किसका weightage कितना रहता है, तो general awareness, general science, reasoning और mathematics में सर स्लेबस क्या है, जो मुझे पढ़ना है, क्योंकि बच्चों में ये सारी चीजे होती हैं, कि वो कुछ भी उठा कर, कुछ भी पढ़ने लगते हैं, चीजे ना पता होने के कारण ये आफत सी रहती है, तो मैं आपको यहाँ पर ये पूरे उसमें बताऊंगा कि आपको क्या-क्या पढ़ना और कैसे पढ़ना है, उतनी ही चीजे पढ़िए जिससे आपका selection होगा, ज्यादा पढ़ने के आफशकता नहीं है, तो पहली slide पर आते हैं, यहाँ पर बात करते हैं, mathematics के syllabus में ये chapters आपको मिलेगे, ज साथ ही में उसके प्रतिशत chapter जो की बहुत important role play करता है, और साथ-साथ mensuration जिसके अच्छे खासे weightage होता है 25 question में, time and work, time and distance, मैं आपको ये भी बताऊंगा अभी आगे कि इसमें आपको पढ़ना क्या-क्या है, किस chapter से कितने question आपको मिलने वाले हैं chapter के weightage के हिसाब से, वो question easy होंगे, moderate होंगे, या difficult होंगे, सारी बातों की जानकारी दूँगा, बस साथ में बने रही हैं और वीडियो को पूरा देखियो, interest की बात की जाए, तो simple interest और compound interest के साथ, profit and loss chapter भी एक मैतपूर भूमिका निभाता है, और उसके बाद अगर advanced mathematics में देख्या जाए, तो सबसे पहला chapter आता है, algebra जमेट्री और trigonometry के साथ, elementary statistics, यानि की सांखिकी, प्रारंबिक सांखिकी भी आपसे पूछी जाएगी, उसके बा लेकिन possible ही होगा कि calendar और clock के सवाल भी आपको mathematics में मिल जाए, इन 25 question में, नजर अंदाज नहीं करियेगा, और उसके बाद पानी और टंकी से आपको सवाल मिलने वाले है, तो basically आपको math में इन chapters पर बहुत जादा focus करना है, आगे बढ़ रहा हूँ, आपको कुछ और चीजें आपके लिए बहुत जरूरी है, जैसे simplification की अगर हम बात करते हैं, तो simplification में आपको board mask के नियम पर आधारित प्रश्नों को देखना होगा, approach value पर जिसमें लगभग मान निकाले जाते हैं, उन पर देखना होगा, आपको बता दूँ कि approach value वाले जो question होते हैं, उसमें calculation होती है, और मैंने ये अनुभाव किया है, यूट्यूब पर पढ़ाते हुए कि जब भी, कोई भी अध्यापक, calculation based question कराता है, तो बच्चों की सं सवालों को ध्यान से देखिये होगा, उस पर मैंने एक वीडियो किया है, जिस पर मैंने वर्ग मूल को केवल देखते ही, आप किसी भी संख्या का वर्ग मूल कैसे निकाल सकते हैं, किसी भी संख्या का मतलब अगर किसी वर्ग संख्या का, तो उसको देख सकते हैं, दिपक्रण पर आधारित भी सवाल आपको मिलने वाले हैं। decimal यानि दसमलों पर उसके बाद घातांक और करणी पर सवाल आपको मिलेंगे। ये पूरा हिस्सा किसमें है? ये पूरा हिस्सा है simplification में यानि कि सरली करण में। अगर मैं DI की बात करता हूँ, data interpretation की बात करता हूँ, तो इसमें tabular graph का मतलब होता है, जिसमें आपको building नुमा चीजें दिखाई देती हैं, आपको आगे भी मिलेगा, ध्यान से देखिएगा। उसके बाद pie chart पर आधारित प्रशन होते हैं, pie chart का मतलब होता है, वरत के रूप में 360 degree बनता है, उस पर आधारित मिलेगे, line graph, अगर DI में कुछ थोड़ा बहुत आपको समस्या होगी, जिसको आपको पढ़ना होगा अच्छे से, तो आप line graph जरूर जरूर अच्छे से पढ क्योंकि इसमें numbers को देखने में थोड़ी सी समस्या होते हो, तो यहाँ पर बच्चा थोड़ा मात खाता है, और उसके बाद बात आती है, बाहर graph को देख, तो यह चार प्रकार के graph आपको DI में मिलने वाले हैं, बात करते हैं, algebra की जिसमें पहला आएगा identities, यानि कि सर्व समि का हैं, फिर linear equation यानि की रेखिक समीकरण पर आधारित प्रस्ण मिलेंगे, जिसमें एक variable होगा, एक variable की रेखिक समीकरण पर आधारित प्रस्ण मिलेंगे, रेखिक समीकरण की पर आधारित वो प्रस्ण भी मिलेंगे, जिसमें दो variable होंगे, quadratic equation वा, दुइघात समीकरण पर योँनिट डिजट भी आपका अलजब्रा में रखा गया है तो यूट डिजट यानी इकाई यह पर आधारित प्रस्थ्स्थ्न मिलेंगे लिनियर इनिक्वेलिटिज उसपर प्रस्थ्न मिलने वाले और function जितने भी इस पर आपको प्रस्थ्न मिलेंगे function का मतलब होता है अलजब्रा में जितनी भी चीज़े आ जाएंगी उस पर आपको function का हिंदी मतलब होता फलन फलन परादारी चीज़े आपको मिलेंगे अगर लिखा है x plus 1 upon x बराबर 3 है तो x cube plus 1 upon x cube का मान क्या होगा तो वो एक फलन है function इस प्रकार के प्रस्ण आपको मिलने वाले प्रतिशत चैप्टर की अगर बात की जाए तो particular प्रतिशत चैप्टर में जो देखो साफ साफ लिखा है भाई साफ साफ लिखा है calculation oriented basic problem आपको percentage में मिलेंगे calculation oriented यानि कि calculation होगा 25 प्रस्णों में सरल प्रस्णों का हिसाब करने का मतलब यह कि प्रस्ण सरल होंगे भाषा में लेकिन calculation oriented होंगे साफ साफ समझ लिजे अब उसके बाद बात कर लेते हैं number system यानि संख्या पद्दति की तो इसमें आप देख लिजे LCM HCF chapter जो की number system का ही भाग होता यह आएगा divisibility पर अधारित प्रस्ण मिलेंगे remainder theorem मिलेगी आपको integers और rational numbers मिलेंगे और उसके बाद irrational numbers पर सवाल होंगे यानि कि rational number परीमे संख्या उपर और आप परीमे संख्या उपर सवाल मिलेगा height जिसमें weightage average में height यानि उचाई पर आधारित आउसत के सवाल उम्र आधारित आउसर के सवाल अंक आधारित आउसत के सवाल और average money expenditure पर आधारित आउसल के सवाल मिलेगे कि average money expenditure की आउसतन इतना खर्च करता है इस पर सवाल मिलेंगे average temperature पर आधारित आपको सवाल मिलने वाले है कि सोमवार, मंगलवार, बुद्वार का उसत तापान इतना है फिर उसके बाद last के 4 दिन का उसत तापान इतना है बहुत detail में आपको बता रहा हूँ ये चीज़ें अगर आपने सुन ली, समझ ली तो बेड़ा पार है भाई ये आप समझ के चलो ratio and proportion की बात करते हैं अनुपात, समानुपात की बात करते हैं तो साधारन अनुपातों पर इस्तित सवाल मिलेंगे compound ratio पर इस्तित सवाल मिलेंगे compound ratio का मतलब होता है mixed अनुपात पर भी आपको सवाल मिलने वाले हैं direct और indirect proportion यानि की कई बार समानुपात direct दिखाई देता है कई बार direct नहीं दिखाई देता है जैसे सवाल यह होता है कि चार संख्याय दी है पोश्लिया की इन सभी संख्याओं में से क्या गटाय जा कि समानुपात में हो जाए तो उसको बोलते है direct और indirect proportion componendo और dividendo यानि की योगांतर निश्पत्ती पर आधारित आपको सवाल मिलने वाला है अगर मिलेगा fourth proportional चतुर्थ अनुपाती, third proportional तृति अनुपाती, age, mean proportion और मध्यन उपाती पर आपको सवाल मिले सकते हैं, अगर मिलेगे किस से ratio and proportion से chapter को ध्यान से देखिएगा mixture की problem यानि की misran की problem पर problem on making mixture of two or more entities या mixture जब दो या दो से ज़्यादा अलग-अलग misran को मिला कर एक misran बनाया जाता है तो उस पर आधारित आपको सवाल मिलेंगे ये chapter है misran problem का मात mensuration की कर लेते हैं तो mensuration में आपको दोनों के सवाल मिलेंगे area और volume of square जब हम area की बात करेंगे तो square कहते हैं और जब volume की बात करते हैं उसको तो cube कहते हैं यानि घन और घनाप पर उसके साथ-साथ area पर सवाल मिलेंगे आपको rectangle पर सवाल मिलेंगे circle पर सवाल मिल सकते हैं अर्दवरत पर सवाल मिल सकते हैं त्रभूज पर, सम्चतुरभूज पर समलंब पर, समांतर पर कून, शंकू cylinder, balance, cube, cuboid, sphere right prism, tetra, hedron और पिरामिट देखिए, पिरामिट भी यहां पर जोड़ दिया है इस पर भी आपको सवाल मिल सकता है तो यह basically मान है किसका mensuration का है कि इन सारी चीजों से आपके सवाल पूछे जा सकते हैं, अगली बात कर लेते हैं, time and work से किस प्रकार के सवाल आपको मिल सकते हैं work efficiency, यानि कारे चमता पर आधारित work and wages, दिहारी पर आधारित और इसी में पाली और टंकी को भी सामिल कर दिया गया work and wages को, उसको pipe और system को भी सामिल कर दिया time, speed and distance की बात करें चाल समय और दूरी की बात करें तो इसमें partial speed कि कुछ speed से, कुछ गती से इतनी दूरी तै करी, बाकी दूरी को इस गती से तै किया, इस पर आधारित सवाल मिलेगे, relative speed पर आधारित सवाल मिल सकते हैं निस आपेच गती पर कि एक पुलिस वाले को देखते ही चोर ने भागना शुरू किया चोर 20 की गती से भागता है पुलिस 30 की गती से पीछा करती है दोनों के बीच का अंता 200 मीटर है पुलिस चोर को कितनी देर में पकड़ेगी इसमें relative speed का concept लगता है वो मिलेगा, average speed तीन बराबर दूरियों को अलगले चाल से तैकिया, average speed क्या होगी boat and river पर question मिलेंगे कि एक नाव धारा की दिशा में इतनी गती से जाती है और उसके दो गुने समय में धारा के विपरीत वापस आ जाती है तो उस पर सवाल होगा problem based on train पर सवाल मिलेंगे यानि कि रेल गाड़ी पर धारित प्रस मिलेंगे कि एक train चलते हुए 500 मीटर लंबी एक train 54 किलो मीटर पति घंटे के रफ्तार से चलते हुए एक platform को इतने इतने देर में पार करती है वही train उसके आगे खड़े एक आदमी को कितनी देर में पार करेगी इंट्रेस्ट पर बात करते हैं तो simple and compound interest पर आपको सवाल मिलेंगे दोनों पर ही हाँ इस पर आपको installment के जो question होंगे उस पर भी एक नजर डाल के रखनी होगी मैं आपको कराऊंगा सारी के सारी बात है installment के question lab और हानी पर बात करें तो dishonest dealing कि एक बेमान दुकांदार पर आधारी जितने भी जादा से जादा प्रस्णाप कर सकते हो वो आप लगाओ फटाक से successive पर आधारी successive selling पर आधारी कि एक दुकांदार ने खरीदते समय 16.67% की बेमानी करी बेशते समय 44.44% की बेमानी करी इसके बाद वो 11 वस्तों की खरीद पर एक वस्तो फ्री भी दे देता है उसका लाब प्रतिशत क्या होगा इन समय सक्सेसिव लग जाता है partnership भी इसी में सामिल कर दी गई है उसके बाद discount और mark price कितना बढ़ाया गया कितना कम किया गया लाब क्या होगा इस पर आधारित प्रस्ण आपको profit and loss से मिलेंगे एक बात guarantee है लिख लो इनके बाहर जो मैं बोल रहूं इसके बाहर प्रस्ण पूछे नहीं जाएंगे याद रखना इस चीज़ का नंबर सिरीज पर आपको इस पर चीज़े मिलने वाली है geometry में क्या क्या आपको मिलेगा यह ध्यान से देखिएगा basic problem of triangle triangle में दो चीज़े बहुत important होती है concurrency यानि की संगता और similarity यानि की समरूपता इस पर बहुत सारी समस्या है पूछी जाती बहुत सारे प्रस्ण बंते theorem जितनी भी है segments की वृत्यखंड की theorem हो चाहें वो triangle की theorem हो tangent और chord पर आधारित प्रस्ण मिलेंगे tangent मतलब ispursi पर और chord मतलब जीवाओं पर आधारित प्रस्ण मिलेंगे basic question on different type quadrilateral और coordinate geometry से भी आपको प्रस्ण मिलेंगे coordinate geometry में मतलब की एक रेखा के बीच में कोई बिंदू है इनको इस अनुपाद में काटता है उन बिंदूों के निर्देशांग आपको दिये हैं कि 3, 2 है minus 4, minus 3 है ऐसे करके trigonometry में इस प्रकार की problem आपको मिलेंगी और probability भी आएगी very basic questions प्राइक्ता कि बहुत ज़्यादा basic समस्य होंगी जैसा एक प्रस्ण मैंने आपको बताया था कि एक गड़ी से अगर face card निकालने हो तो उसकी probability कितनी होगी क्या निकालना हो face card या निकि चेहरे वाले card निकालने हो पूरे एक pack से card के तो उसकी probability क्या होगी इस प्रकार से math का syllabus आपका पूरा होना ही पड़ेगा ठीक है और उसके बाद अगर हम बात करते हैं अगले उस पर तो दिखिए मैं यहाँ पर आप reasoning की बात कर रहा हूँ जो कि 30 number का वो लेकर चलता है तो reasoning में आपको क्या-क्या पढ़ना है इस पर आप ध्यान दे लो कैसे-कैसे पढ़ना इस पर आप चीजों को समझ लो analogy पढ़नी है, series पढ़नी है, coding, decoding पढ़नी है उसमें क्या पढ़ना है, यह आपके आगे लिखा है वीडियो को pause करना, notes बनाना, लिखना अगर आपने पढ़ाई शुरू कर दी है तो इसके आधार पे पढ़िए और अगर नहीं शुरू करी तो शुरू करी और फिर इसके आधार पे पढ़िए, लेकिन आपको पढ़ना इसी प्यारा आधारित है, extra मत पढ़ना कुछ भी, यह मैं बोल रहाँ बार-बार, पजल पर इस प्रकारगी पजल आ सकती है, direction, distance पर क्या आ सकता है, blood relation में क्या आएगा, alphabet और word test में क्या आएगा, यह सारी चीज़े यहाँ पर mentioned है, ठीक है, अब when diagram में क्या आए सकता है, number system, missing number में, non-verbal reasoning, classification और verbal reasoning, इन सब में क्या क्या आ सकता है, यह मैंने आपको लिखा है, जो की प्रस्न पूछे जाएंगे, group D में, इसके बाहर कुछ नहीं पूछा जाएगा, बार-बार कह रहा हूँ, next आईए, अब देखे, general awareness का जो syllabus है, उसमें आपको क्या पढ़ना है, सबसे पहले तो इस पर ध्यान दो, यह general awareness की बात कर रहा है, इसमें आपको क् सकते हो, कि से science और technology से, वो सारी की सारी पढ़िया, जितनी पढ़ सकते हो, थोड़ा सा बढ़ा कर देते हैं, ताकि आपको अच्छे से और दिखाई दे, science और technology से संबंदी, जितनी चीज़े आप पढ़ सकते हो, सारी की सारी पढ़िया, उसके बात personalities, कोन व्यक्तिक किस personality मे जाना जा रहा है जैसे अभी दुरौपदी मुर्मू का नाम एक सामने आ रहा है किसके लिए फॉर्दा केंडिडेट आफ प्रेसिडेंट्स इसके लिए नाम आ रहा है स्पोर्ट से संबंदित जितनी चीजें हैं पढ़ सकते हो पढ़ लो कि तीसरे T20 मैच में साउथ अफरीका को किसने हराया है साउथ अफरीका ने पहले क्या किया स्पोर्ट से संबंदित जितनी भी चीजें हैं पढ़ने वाली वो आप पढ़ हो जो स्लैबस में अब इससा नहीं कि UPSC की उठा के भी पढ़ने लगी है इकनोमी संबंदित यानि कि अर्थ व्यवस्था से संबंदित जो जो चीजें आप पढ़ सकते हो जो आपके पास पुस्तके हैं पुस्तकों की भी जानकारी मैं दूँगा अगले वीडियो में उसको भी मैं आपको बताऊंगा ठीक है कल्चर यानि कि संस्क्रती से संबंदित कौन सा फॉक डांस कहा है होता है किस स्टेट का फॉक डांस उसके लिए प्रसिद्ध है लोक नरत्ते उसके लिए प्रसिद्ध है जैसे असम में भी हूँ गुजरात में वो हलो ले हलो क्या होता है उसका जरा वो बताना ठीक है, जो दयावेन करती है, ठीक, Politics, राजनीती से संब्दिद एनी अधर सब्जेक्ट ऑफ इंपॉर्टेंट और दूसरे कोई भी सब्जेक्ट जो की इंपॉर्टेंस महतपूर्ण होते हैं, वो आपको जर्नल अवेरनेस में पूछने जाते हैं, जर्नल अवेरनेस का मतलब होता है, सामाजिक रूप से उन चीजों का ग्यान जो जानना जरूरी होती है, तो basic उसमें syllabus यह है इसको आपको पढ़ना ही पढ़ना है उसके बाद हम बात कर लेते हैं current affairs और बांकी चीजों की के आपको क्या पढ़ना है देख लीजे आपके पास लिखा हुआ है थोड़ा सा zoom कर लेते हैं और एक एक चीज करके आपको दिखाते हैं तो आपको समझ में आ सिखल हुई किस committee का काम क्या था उसकी अद्यक्ष कौन थे recommendation क्या है national affairs people and news जो लोग news में बने रहे हैं जो इस्थान news पर बने है जैसे यूगा दिवस मनाया गया था government policies जितनी भी government की policies और schemes आती है कि उजवला योजना किसके लिए पसिद्ध है वो आपको बताना है capital और currency उसके बाद जितने भी नए नियुक्तिया हुई है या जितने भी नए resignations हुए है किसने त्याग पत्र दिये है किसकी कौन सी appointments हुई है जोग्रफी में आपको ये सारी चीजे पढ़नी है इंडियन जोग्रफी में हिस्ट्री में आपको ये पढ़ना है policy में ये लिखा हुआ है economics में ये देखना है आगे बढ़ता हूँ थोड़ा सा तो मैं बात कर लेता हूँ miscellaneous type में miscellaneous type में आप देख लिजे आपको क्या लेकर चलना है miscellaneous topics जो है न उसमें क्या है उसमें भी art and culture से संबंदिच चीजे है awards and honor जो उपर लिखी थी उससे संबंदिच चीजे आप वो लेनी होंगे और जो नया आ रहा है वो देखना है bitcoin और cryptocurrency यह नया है यह आपको मिलेगा bitcoin और cryptocurrency की cryptocurrency क्या होती है भारत में regulate हो रही है यह नहीं है authenticate है यह नहीं है bitcoin पर जितनी भी चीजे और सबसे ज़्यादा ज़रूरी जिस पर दो question मिलने ही मिलने है क्योंकि science और technology पर है इस पर आप लोग बहुत ज़्यादा focus करिएगे यह slabus है मैं आपको बता रहूं क्या आपको पढ़ना है ठीक है अब देखे जड़ा match में किस chapter का weightage कैसा रहेगा और उसका level कैसा रहेगा इस बात की भी जानकारी मैं आपको दे देता हूं ज्यान से सु एक question मिल जाएगा यह सरल रहेगा सरल से moderate के बीच में profit and loss इस वीडियो को समाल के रखना paper के बाद यह काम आएगा याद करोगी कि अनुवाग सर्म ने ऐसा कुछ बताया था profit and loss से देख लिजे weightless देखिए सर इसका तीन से चार question होंगे जो easy से moderate होंगे moderate का मतलब यहाँ पर calculative भी हो सकते हैं age, are you से एक question मिलेगा सरल तरीके से time and work से एक से दो question मिल सकते हैं सरल बहुत जादा नहीं होंगे time and work में जैसे normal होता है एक इसी काम को 10 दिन में कर सकता है ऐसे question की जगे जैसे मैंने कल के second में question कराय थे वैसे मिल सकता है ठीक है geometry, geometry में अगर बात की जाती है circle से a question मिलना ठाइर हो सकता है और भी किसी से question मिल जाए लेकिन circle से एक question मिलना आता है जो कि easy से moderate level का होने वाला है हो सकता है time, speed and distance की बात करें तो 2 question आपको मिलने confirm है अब ये time, speed and distance से मतलब ऐसा नहीं कि particular यही chapter होगा इसमें problem based on train भी सामिल होती इसमें race भी सामिल होती इसमें boat and stream भी सामिल होती है इनसे आपको question मिलेंगे दो, easy level के बहुत difficult नहीं आएंगे average की बात करते है एक question confirm होगा किस पर deviation पर या average weightage पर easy type का त्रिकोर मिती से 3 question confirm है easy से moderate level के बहुत ज़्यादा difficult question आपसे वैसे भी नहीं पूछे जाएंगे क्योंकि time का ध्यान रखा जाता है प्रतिशत से 2 question easy से moderate pie chart पे at least 2 question graph में खास तोर पर pie chart di at least 2 question 2 question मिलने तय है जो की moderate level के होगा और miscellaneous से आपको 5 question मिल सकते है vivid से sir vivid क्या होता है mix up vivid से 5 question मिल जाएंगे moderate level के इसमें हो सकता है कुछ question ऐसे हो जिसमें calculation अच्छी खासी हो जो आपको करनी पड़े जिससे आप लोग youtube से दूर भागते हो ना जब कोई भी अध्यापकी सिखाने की कोशिश करता है कि calculation कैसे की जब मैं अपनी बात तो करी रहा हूं आपने सारे अध्यापक की बात कर रहा हूं तो आप लोग उससे दूर भाग जाते हो सीखने का प्रयास नहीं करते हो आज आप नहीं सीखोगे कल आपके लिए समस्या होगी नोकरी नहीं मिलेगी बेरोजगारी बढ़ेगी तो कहीं ना कहीं आप लोग इस बेरोजगारी को बढ़ाने में अपना सयोग दे रहा हूं तो जो अगर टीचर सिखा है तो उसको सीखे प्लीज टोटल आपके 25 क्वेस्टन होंगे मैस में जो की मॉडरेट लेवल के होंगे इसी नहीं कह सकते है डिफिकर नहीं कह सकते है पेपर मॉडरेट आएगा लिख लो आज पहले से बता दे रहा हूं गोसना कर रहा हूं भी पेपर का काफी समय वाकी है अब अगर इसको वेटेज के हिसाब से देखते हूं मैस को मैथमेटिक्स का इस हिसाब से आपका वेटेज होगा स्क्रीन शॉट ले लीजेगा ये नंबर्स लिखे हैं कौन सा क्वेटेज कैसे आएगा इसको बोलते हैं बार ग्राफ इसको क्या बोलते हैं बार ग्राफ ठीक चलिए आगे की तरफ बढ़ते हैं हाँ रीजनिंग के टॉपिक्स की बात करें तो कौन कितने नंबर का हो सकता है इस पर मैं आप बात कर लेता हूँ और उसका लेवल क्या होगा इसको भी आपको बता देता हूँ समझ लो देख लो लिख लो सिलोक से चार से पांच क्वेश्चन बन रहे हैं मुझे लग रहे हैं लेकिन चार से पांच आयेंगा नए यह एज लेबल क्यों हो det講 है थेक일 चार से पांच जादा है मुझे दो से तीन लग रहे हैं लेवल फिज भूगा वेंड डायग्राम से ग्वेश्चन आना तसा है mathematical calculation से question आने ता है mirror image odd and one ये आपका slabis है reasoning का जिससे किस chapter से क्या question पूछे जाएंगा और उसका level क्या होने वाला है ये बात वहाँ पर चल लए ठीक है आगे के reasoning के chapter देख लिजे जिससे आपको चीजे इस पर स्थ होंगी clear होंगे इस तरीके से किस chapter से क्या weightage के साथ सवाल आएंगे और उनका level क्या होगा इस पर हम लोग बाग कर रहे हैं बागी की चीजों को देख लेते हैं कि उस पर चीजे कैसे आएंगे और किस chapter से क्या question number of question कितने रहेंगा और उनका weightage क्या रहेगा इस पर भिध्यान देंगा